हेलो एवरीवन, आज हम एक नई बुक की सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं, जिसके अंतर्गत हम B H D B H D L A one thirty seven जी हमारे इस वाली बुक का हमारा कोड है। इसमें इस वाले बुक का क्या नाम है? हिंदी भाषा संप्रेषण कौशल। मतलब हिंदी भाषा में हम कैसे संप्रेषण करते हैं, उसकी क्या कुछ प्रक्रिया होती है, क्या कुछ उसकी प्रोसेस होती है, इस वाले बुक में हम उसके बारे में पढ़ेंगे। और जो ये वाला वाला हमारा सब्जेक्ट है, ये हमारे IGNOU का सेकेंड ईयर BA.G का सब्जेक्ट है, जो कि छः क्रेडिट का है। इससे पहले हम इस बुक के बारे में जानते हैं कि इस बुक में टोटल कितने चैप्टर्स हैं, कितनी इकाइयाँ हैं और कितने खंड हैं, कितने पार्ट्स हैं। इस बुक में दो खंड हैं, जिसमें से पहला खंड है भाषा और संप्रेषण। इसके अंतर्गत हम भाषा और संप्रेषण को जानेंगे। इसके मतलब कि इस वाले पार्ट नंबर वन के अंतर्गत, खंड एक के अंतर्गत हम ये छः इकाइयाँ पढ़ेंगे। फर्स्ट क्या है? संप्रेषण के मूल तत्व। सेकंड, उच्चारित और लिखित भाषा, संप्रेषण के तत्व। थर्ड, आंगिक भाषा और संप्रेषण। फोर्थ, संप्रेषण के विविध रूप। फिफ्थ, भाषिक कला के विभिन्न पक्ष। और सिक्स्थ, संवाद कला के विभिन्न पक्ष। इस वाले खंड एक में हम ये टोटल छः इकाइयाँ करेंगे। हम मतलब कि हम टोटल छः पाठ पढ़ेंगे। इसके अलावा हम देखते हैं खंड दो। खंड दो के अंतर्गत हमारे ये हमारे छः चैप्टर्स इसमें हैं। खंड दो का नाम क्या है? लिखित संप्रेषण, जिसके अंतर्गत हम क्या पढ़ेंगे? लिखित संप्रेषण कैसे किया जाता है, उसके अंतर्गत उसके क्या क्या रूप होते हैं, कौन कौन सी विधाएँ होती हैं लिखित संप्रेषण की, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। इसके अंतर्गत जैसे इकाई नंबर सात क्या है? पत्र लेखन, क्योंकि ये ये भी पत्र लेखन भी एक लिखित संप्रेषण होता है, तो इस तो इसलिए हम इसके बारे में जानेंगे। सेकंड, संचार के लिए लेखन। इकाई नंबर नाइन क्या है? कार्यालय लेखन, रिपोर्ट और कार्यव्रत। इकाई नंबर दस क्या है? सृजनात्मक लेखन की भाषा। इकाई ग्यारह, व्यक्तिगत लेखन की भाषा। इकाई बारह, भाषण के लेखन। मतलब कि इस वाली बुक में हमारे टोटल दो खंड हैं, खंड एक और खंड दो। खंड एक में हम टोटल छः चैप्टर पढ़ेंगे और खंड दो में भी हम टोटल छः चैप्टर पढ़ेंगे। मतलब कि इस वाली बुक में हमारी टोटल कितनी इकाइयाँ हैं, इस वाली बुक में हमारी टोटल इकाइयाँ हैं बारह, जिसको हम एक एक करके पढ़ेंगे। तो आज हम इकाई नंबर एक पढ़ते हैं, जो कि हमारी book BHDLA-137 Hindi भाषा संप्रेषण कौशल, यह हमारी इस बुक का नाम है। इसके अंतर्गत हम खंड एक भाषा और संप्रेषण, ये हमारे खंड एक का नाम है। और हम चैप्टर नंबर एक, खंड एक का इकाई नंबर एक या चैप्टर नंबर एक करेंगे आज, संप्रेषण के मूल तत्व। क्या करेंगे हम आज? संप्रेषण के मूल तत्व करेंगे हम आज, कि संप्रेषण के कैसे होते हैं, तत्व कौन कौन से होते हैं संप्रेषण, हम ये सब पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं संप्रेषण के बारे में, इसके संप्रेषण होता है क्या है। हम सभी को पता है संप्रेषण किसे कहते हैं, फिर भी हमको यहाँ पे पढ़ना है, क्यों? क्योंकि हमारे इस वाले सिलेबस में दिया गया है। तो चलो फिर हम पढ़ते हैं। अब दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच तथ्यों, विचारों, सोच और सूचना का मौखिक, लिखित या संकेतों अथवा मुद्राओं के माध्यम से आदान प्रदान की प्रक्रिया ही संप्रेषण कहलाती है। कहने का मतलब क्या है कि जब दो या दो से अधिक व्यक्ति आपस में अपने विचारों को या अपनी बातों को एक दूसरे के पास भेजते हैं, या फिर उसके लिए तरीका कौन सा भी हो सकता है, जैसे मौखिक, लिखित या संकेतों में या मुद्राओं के माध्यम से, मतलब किसी भी किसी भी तरीके से वो अपनी बातों को दूसरे तक पहुंचा सकता है। तो यही आदान प्रदान की जो प्रक्रिया होती है ना, इसी को ही संप्रेषण कहा जाता है। आगे देखते हैं, संप्रेषण की प्रक्रिया में संदेश का होना आवश्यक है, जिसमें संदेश एक पक्ष से दूसरे पक्ष तक पहुंचाया जाता है। मतलब क्या है कि यदि मैसेज ही नहीं होगा तो कम्युनिकेशन क्या होगा, क्योंकि सब मैं सबसे पहले तो मैसेज होना ज़रूरी चाहिए ना, हमारे पास संदेश होना चाहिए, जब भी तो हम उस संदेश को किसी दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाएंगे। अगर संदेश नहीं होगा तो हमारा संप्रेषण की प्रक्रिया भी हमारी नहीं होगी, स्टार्ट ही नहीं होगी यदि हमारे पास कोई संदेश ही नहीं है तो। तो इसलिए कहा गया है कि संप्रेषण की प्रक्रिया में संदेश का होना अति आवश्यक है। संप्रेषण प्रक्रिया के दो पक्ष होते हैं, प्रेषक और प्राप्तकर्ता। प्रेषक का मतलब क्या है कि जो सेंडर है, जो कि मैसेज को सेंड करेगा, और प्राप्तकर्ता क्या है, यहाँ पे रिसीवर है, जो कि उसको रिसीव करेगा। मतलब संप्रेषण प्रक्रिया के यहाँ पे कितने पक्ष हुए? दो पक्ष हुए, सेंडर और रिसीवर। सेंडर कौन? प्रेषक, और रिसीवर कौन? प्राप्तकर्ता।
संदेश भेजने वाले को प्रेषक कहते हैं। देखो, जैसा अभी मैंने आपको बताया था, संदेश भेजने वाला मतलब कि सेंडर, उसको ही प्रेषक कहते हैं और संदेश प्राप्त करने वाले को प्राप्तकर्ता कहते हैं, मतलब कि रिसीवर कहते हैं। जिसको वो मैसेज मिला है, जिसने वो मैसेज रिसीव किया है, उसको हम क्या बोलते हैं? रिसीवर कहते हैं, प्राप्तकर्ता कहते हैं। बात करते हैं संप्रेषण के विविध रूप कि संप्रेषण के कौन कौन से रूप होते हैं। इसके अंतर्गत हम तीन पढ़ेंगे। नंबर फर्स्ट क्या है? मौखिक, आंगिक संप्रेषण और लिखित संप्रेषण। तो अब इनके बारे में हम थोड़ा थोड़ा जान लेते हैं। जैसे कि मौखिक संप्रेषण क्या होता है, आप सभी को पता है, जो हम ऑरली बोलते हैं, जो हम मुख से बोलते हैं। मौखिक संप्रेषण एक ऐसा संप्रेषण होता है जिसमें हम मौखिक रूप से सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं। जैसे टीचर ओरल टेस्ट लेती है, वो भी मौखिक परीक्षाओं में ही आता है कि मौखिक मतलब कि जो दोनों ही सेंडर है, रिसीवर है, दोनों ही है ना मौखिक रूप से आदान प्रदान करेंगे मैसेज का, संदेश का मतलब। इसका मतलब ये होता है कि ये सब इसमें कोई भी रिटर्न काम नहीं होता, ये सिर्फ ओरली काम हम इसके अंतर्गत देखते हैं। नंबर सेकंड है आंगिक संप्रेषण, मतलब कि जिसमें हम अपनी बॉडी पार्ट्स का यूज़ करते हुए हम अपना कम्युनिकेशन करते हैं, संप्रेषण करते हैं। जैसे कि आँखों से इशारा करते हुए या हाथों से सिंबल्स बनाते हुए, इस टाइप से, मतलब यदि हमें किसी को बुलाना है तो हम तो हम अपने हाथ से इशारा कर देते हैं। न न ही हम उसके लिए मौखिक वर्ड्स यूज़ करते हैं और ना ही हम उसके लिए लिखित वर्ड्स यूज़ करते हैं। तो मतलब इस प्रकार ये हाँ, हमने अपनी बॉडी का यूज़ करते हुए हमने संप्रेषण किया ना, तो इसलिए कहा जाता है कि आंगिक या अशाब्दिक संप्रेषण के अंतर्गत वाणी से, आँखों से किया जाता है। मतलब कि बिना वाणी के भी हमें संप्रेषण कर सकते हैं, आँखों से इशारा करके, हाथ से इशारा करके। तो इस प्रकार ये क्या हुआ, ये हुआ आंगिक संप्रेषण। नंबर थर्ड इज़ लिखित संप्रेषण। लिखित संप्रेषण में हम सूचनाओं का आदान प्रदान लिखित रूप से करते हैं। आप सभी को पता होगा इस बात का कि जब रिटर्न की बात आती है तो उसमें हम सूचनाओं का या हम मैसेज को हम कैसे पहुंचाते हैं, रिटर्न फॉर्म में ही हम उसको पहुंचाते हैं। हम आगे देखते हैं इसके बारे में। वो क्या, इसमें क्या क्या रखा है कि किसी भी प्रकार के लेखन करने के लिए पांच बातों का ध्यान रखना आवश्यक होता है, या इन हमें इन पांच बातों का ध्यान अवश्य रखना चाहिए यदि हम कोई भी लेखन कार्य कर रहे हैं तो। क्या है देखो पांच चीज़ें, क्या, क्यों, कौन, कब, कैसे। यदि हम लिख रहे हैं तो हमको पता होना चाहिए कि हम क्या लिख रहे हैं और हम क्यों लिख रहे हैं और उसको कौन लिख रहा है और कब लिखा और कैसे लिखा। मतलब कि हमको इन पांचों कॉन्सेप्ट का, इन पांचों संप्रदाय का हमें अवश्य ज्ञान होना चाहिए। अगर एक का भी हमको अच्छे से ज्ञान नहीं हुआ तो हमारी लेखन प्रक्रिया डगमगा जाएगी, अच्छे से पूर्ण नहीं हो पाएगी। इसके अलावा इसमें नेक्स्ट टॉपिक क्या दे रखा है इस वाले चैप्टर में, संचार माध्यम। संचार माध्यम कौन कौन से होते हैं उन्होंने इस बारे में हमको बता रखा है। संचार माध्यम संप्रेषण का एक ऐसा सशक्त माध्यम है।
कैसा माध्यम है संचार? संचार माध्यम जो है वो संप्रेषण का एक सशक्त माध्यम है, बहुत ही अच्छा एक मीडियम है, मोड है। इनमें radio, television, computer, film, video, समाचार पत्र, होर्डिंग, इंटरनेट आदि श्रव्य, दृश्य एवं श्रव्य दृश्य माध्यम आते हैं। मतलब कि इसमें संचार माध्यम में कौन कौन से माध्यम हैं जिनको हम यूज़ करते हैं कम्युनिकेट करने के लिए दूसरों के साथ, जैसे रेडियो, टेलीविज़न, कंप्यूटर, फ़िल्म, ये बहुत सारे इसके एग्जाम्पल्स हैं जिनको हम कैटेगराइज कर सकते हैं। जैसे को, कोई तो माध्यम इनमें से श्रव्य है जिसको हम सिर्फ सुन सकते हैं, जैसे रेडियो, दृश्य जैसे कि जै, जैसे हम जैसे हमारा हो गया ये न्यूज़पेपर, समाचार पत्र, और श्रव्य दृश्य जैसे टीवी, कंप्यूटर, ये सब हमारे क्या हो गए, ये हमारे सब क्या हैं, ये हमारे क्या हैं, संचार माध्यम है ये सब हमारे। इसके अलावा सड़क के किनारे किनारे लगी बड़ी बड़ी कंपनियों के होर्डिंग, समाचार पत्रों में छपे विज्ञापन, खतरे संबंधी सूचनाएँ, यातायात संकेत, टेलीफोन पर होने वाली बातचीत आदि भी संप्रेषण के रूप हैं। मतलब कि जो हमने ऊपर बताए हैं सिर्फ यही संप्रेषण के माध्यम नहीं हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे हैं। जैसे कि बहुत सारी कंपनियाँ अपनी कंपनी का प्रमोशन करने के लिए जगह जगह पे से टांग देती हैं बोर्ड्स वगैरह, होर्डिंग बोलते हैं जिनको हम, और समाचार पत्रों में जो जो एडवर्टाइजमेंट दिए जाते हैं, ऐड देते हैं, और जैसे रोड के साइड्स में जो हमारे ट्रैफिक्स जो हमारे रूल्स होते हैं, जैसे खतरे संबंधी सूचनाएँ देते हैं कि आगे खतरा है, थोड़ी धीरे धीरे स्पीड से चलें, तो मतलब मतलब इस प्रकार से बहुत सारे ये भी हमारे क्या हैं, हमारे संप्रेषण के रूप हैं ये सब भी। बात करते हैं अब हम संप्रेषण का प्रयोजन या फिर संप्रेषण के कार्य, कि संप्रेषण क्यों आवश्यक आवश्यक है हमारे लिए और संप्रेषण के क्या कार्य हैं। तो जैसे फर्स्ट है इसमें व्यक्तिगत ज़रूरत, कि कि सब इंसानों की पर्सनल नीड होती है कि वो एक दूसरे से बातें करें, क्योंकि जो मनुष्य है वो एक सामाजिक प्राणी है और वो बात किए बगैर किसी से नहीं रह सकता। सेकंड है व्यक्तिगत संबंध, जैसे हमारे घर में हैं तो हम उनसे बात बात किए बिना तो हम उनसे रह नहीं सकते, क्यों? क्योंकि वो हमारे पर्सनल रिलेशंस हो गए, उनके साथ तो हमको बातें करनी पड़ेगी, तो इसके लिए भी हमको संप्रेषण की नीड है, संप्रेषण की हमको ज़रूरत है। नंबर थर्ड इज़ सूचना, मतलब हम यदि हमको कोई डाटा चाहिए, हमको कोई सूचना चाहिए तो उसके लिए तो हमको संप्रेषण करना पड़ेगा। जैसे हमको हमको किसी से कोई बात पूछनी है तो हमको उसके लिए तो संप्रेषण करना पड़ेगा, हमको उससे बात करनी पड़ेगी, जानना पड़ेगा, बोलना पड़ेगा। तो इस प्रकार हमें यदि हमें सूचना चाहिए तो हमको संप्रेषण का सहारा लेना पड़ेगा।
नंबर फोर्थ इज़ आपस में बातचीत। यदि हम आपस में बातचीत कर रहे हैं तो हम उसमें भी हम संप्रेषण यूज़ कर रहे हैं, तो इस वाले में हम कौन सा संप्रेषण यूज़ करेंगे? इसमें हम यूज़ करेंगे हमारा मौखिक संप्रेषण, क्योंकि हम आपस में बातचीत कर रहे हैं। इसमें तो हम कोई भी यहाँ पे लिखित फॉर्म हम हमने यूज़ नहीं की है, रिटर्न फॉर्म, तो इसलिए यहाँ पे कौन सा यूज़ किया हमने? मौखिक संप्रेषण यूज़ किया। और फिफ्थ इज़ आग्रह, मतलब ये हम किसी से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि मुझे ये चीज़ दे दो, मुझे ये चाहिए, तो मतलब उसके लिए भी हमने संप्रेषण का यूज़ किया, तो ये भी संप्रेषण के कार्य हो गए। नंबर सिक्स मनोरंजन। यदि हम चाहते ये यदि हम बोर हो रहे हैं तो तो यदि हम थोड़ा बहुत मनोरंजन करना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमको संप्रेषण यूज़ करना होता है, जैसे कि TV, computer, internet, film, video, मतलब ये सब हमारे ये यही तो है हमारे संचार माध्यम, जिनका हम सहारा लेके हम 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 अपना मनोरंजन कर सकते हैं। तो इस प्रकार टोटल हम बात करें तो संप्रेषण के कार्य क्या क्या हुए, जैसे कि हमारी व्यक्तिगत ज़रूरत है, व्यक्तिगत संबंध, सूचना, आपस में बातचीत, नंबर फिफ्थ इज़ आग्रह, नंबर सिक्स इज़ मनोरंजन। तो ये सब हमारे क्या हुई, ये सब हमारे क्या हुए? संप्रेषण के कार्य या संप्रेषण का प्रायोजन। हम बात करते हैं संप्रेषण की प्रक्रिया, कि संप्रेषण की प्रक्रिया होती क्या है। प्रेषक ने प्राप्तकर्ता तक संदेश पहुंचाने की प्रक्रिया को ही संप्रेषक संप्रेषण कहते हैं। कि सेंडर से यदि कोई इन्फॉर्मेशन, कोई संदेश रिसीवर तक पहुंच जाता है तो इसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? संप्रेषण कहते हैं। जैसे कि कोई एक सेंडर है, सेंडर से कोई इन्फॉर्मेशन किसी मीडियम के थ्रू पास होती हुई यदि रिसीवर तक पहुंच गई तो यही हमारी क्या प्रक्रिया हुई, ये हमारी क्या हुई? संप्रेषण प्रक्रिया ये हमारी हो गई। इसके लिए हमको सबसे इम्पोर्टेंट क्या होता है, एक संदेश, कि हमको एक संदेश संदेश ज़रूर होना चाहिए। देखो हम इसके बारे में हम आगे भी पढ़ेंगे। संप्रेषण के तीन भाग होते हैं। फर्स्ट इज़ प्रेषक मतलब कि सेंडर, सेकंड इज़ संदेश मैसेज, नंबर थर्ड इज़ प्राप्तकर्ता रिसीवर। मतलब कि संप्रेषण के टोटल कितने भाग हुए? तीन भाग हुए। कितने भाग हुए? तीन भाग हुए, sender, message and receiver. Total कितने भाग हुए संप्रेषण के? तीन भाग हुए। यदि इस जैसे हम देखें कि पत्र इसका सबसे उत्तम उदाहरण है। जैसे कि आप अपने भाई को पत्र लिखते हैं, आप प्रेषक हुए, मतलब कि आप सेंडर है, क्योंकि आप तो भेज रहे हो ना पत्र लिख के। आप पत्र में कुछ लिखते हैं, यह संदेश हुआ, मतलब आपने कुछ पत्र में लिखा तो वो क्या है? वो मैसेज है, तो वो क्या वो संदेश हुआ, जो कि संप्रेषण का दूसरा भाग है। यह पत्र आपके भाई तक पहुंचता है, भाई उस पत्र को पढ़ता है, आपका भाई क्या हुआ? प्राप्तकर्ता हुआ। मतलब कि आपका भाई क्या हुआ? आपका भाई हुआ रिसीवर, जो कि संप्रेषण की प्रक्रिया का थर्ड भाग है, तीसरा भाग है। इस प्रकार संप्रेषण पूरा होता है। मतलब कि मैंने आपको बहुत इजी मेथड से समझाया इसमें कि क्या क्या होते हैं तीनों। जैसे कि आपने पत्र लिखा तो आप क्या हुए? आप हुए सेंडर प्रेषक। अपने पत्र में क्या लिखा? वो क्या है? वो संदेश। और आप पत्र आपके भाई तक पहुँचा, आपके भाई ने पत्र पढ़ा तो आपका भाई क्या हुआ? आपका भाई हुआ प्राप्तकर्ता। और ये सारी प्रोसेस ही क्या हुई? ये सारी प्रोसेस क्या हुई? संप्रेषण हुई। मतलब संप्रेषण प्रक्रिया हमने यहाँ पे पढ़ी। देखो हम यदि डायग्राम से समझते हैं संप्रेषण प्रक्रिया को, तो जैसे कि संप्रेषण की प्रक्रिया, सबसे पहले हमें क्या चाहिए था? स्रोत, कि हमने कौन सा स्रोत हमने यूज़ किया है। सोचने की प्रक्रिया, अनुमति सॉरी अनुभूति, निर्णय क्षमता। मतलब कि कोई स्रोत है जैसे जिस थ्रू जिसके थ्रू जाएगा वो, तो उसके लिए सोचने की एक प्रक्रिया होती है जिसमें वो अनुभूति फील करेगा और और डिसीज़न लेगा कि मेरे को क्या भेजना है उसके पास। उसके उसके बाद वो एक मोड यूज़ करेगा, संदेश को एक मीडियम के थ्रू भेजेगा नेक्स्ट के पास, मतलब रिसीवर के पास। इसकी ये संदेश ऐसे इसके पास इधर से जाएगा, फिर प्राप्तकर्ता उसको प्राप्त करेगा। उस उसको भी क्या चाहिए उस संदेश को समझने के लिए, उसके उसको भी सोचने सोचने की प्रोसेस का सहारा लेना होगा और उसको भी अनुभूत अनुभूत फील करना होगा और डिसीज़न लेना होगा कि हाँ मेरे को ये चीज़ समझ में आ गई है। तो अगर यहाँ से लेके प्रोसेस यहाँ तक समझ में आ जाती है तो मतलब तो ये क्या हो जाती है, यही हो जाती है हमारी संप्रेषण की प्रक्रिया या संप्रेषण की प्रोसेस। मतलब कि स्रोत से होते हुए माध्यम का सहारा लेते हुए संदेश यदि रिसीवर तक पहुँच जाता है तो मतलब ये सारी प्रक्रिया क्या हुई? संप्रेषण की प्रक्रिया। ये हमारी क्या हो जाती है? संप्रेषण की प्रक्रिया हो जाती है। हम देखते हैं संप्रेषण प्रक्रिया के नौ तत्व होते हैं। संप्रेषण प्रक्रिया कितने तत्व होते हैं? टोटल नौ तत्व हैं। नंबर फर्स्ट है स्रोत, कि हमने ये स्रोत क्या है, मतलब मेन हमारा मोटिव क्या है संप्रेषण करने का। सेकंड है वक्ता क्षमता, कि वक्ता की क्षमता कितनी है, कि जो बोलने वाला है उसकी कैपेसिटी कितनी है, वो कितना बोल सकता है। थर्ड है संदेश, कि हम कौन सा मैसेज भेज रहे हैं हम औरों के पास, तो वो हमारा क्या है, वो हमारा संदेश है। फोर्थ है माध्यम, कि हमने कौन सा मीडियम यूज़ किया हमने उस संदेश को आगे भेजने के लिए, वो हमारा है माध्यम। और फिफ्थ हमारा प्राप्तकर्ता रिसीवर, कि, कि, कि क्या रिसीवर ने हमारे संदेश को ग्रहण कर लिया है, तो वो सब क्या हमारा, वो हमारा प्राप्तकर्ता। नंबर सिक्स है संदेश प्राप्ति, नंबर सिक्स्थ है संदेश प्राप्ति, कि, कि क्या मैसेज को रिसीव कर लिया गया है। नंबर सेवन्थ है प्रतिक्रिया, मतलब रिस्पॉन्स, कि रिस्पॉन्स क्या रहा उसका, क्या क्या सेंडर को वो चीज़ हमारी अच्छी लगी, रिस्पॉन्स क्या रहा, पॉजिटिव रहा नेगेटिव रहा, तो इसमें ये हमारी ये वाली बात आ जाती है। नंबर एट्थ है संदर्भ, कि संदर्भ क्या है, इसके इस मतलब कहाँ से हमने ये टॉपिक लिया है, उससे रिलेटेड क्या क्या है। नंबर नाइन्थ है जीवन मूल्य और दृष्टिकोण, मतलब कि उन्होंने जीवन मूल्य को बनाते हुए संप्रेषण की प्रक्रिया की है, क्या उनका एप्टीट्यूड रहा इसको लेके, तो ये सब आ जाता है इसके अंतर्गत। तो टोटल हमने यहाँ पे नौ पढ़े हैं संप्रेषण, कितने तत्व होते हैं, नौ तत्व होते हैं। और दोबारा से देख लेते हैं एक बार, स्रोत, वक्ता क्षमता, संदेश, माध्यम, प्राप्तकर्ता, संदेश प्राप्ति, प्रतिक्रिया, संदर्भ, जीवन मूल्य और दृष्टिकोण। ये हमारे संप्रेषण के कितने तत्व हुए, नौ तत्व हुए। इसके बाद हम देखते हैं सफल संप्रेषण क्या होता है। सफल संप्रेषण में वक्ता जब प्रेषित संवाद श्रोताओं तक पहुंचाता है और वक्ता जो कुछ कहना चाहता है श्रोता उसे उस रूप में ग्रहण करता है। कहने का मतलब क्या है कि जो बात सेंडर कहना चाहता है रिसीवर को और जिस तरीके से कहना चाहता है या जिस जिस फीलिंग के साथ वो कहना चाहता है, यदि रिसीवर उसको समझ जाता है तो इट मीन्स क्या कि हमारा संप्रेषण सक्सेस हो गया है, सफल हो गया है। तो यही होता है सफल संप्रेषण। यदि जो बात रिसीवर सॉरी जो बात सेंडर कहना चाहता है उस बात को एज इट इज़ यदि हमारा सेंडर समझ लेता है तो हमारा संप्रेषण सक्सेस हो जो हो जाता है। देखते हैं सफल संप्रेषण के अवरोध कि क्या क्या रुकावटें होती हैं हमारे सफल संप्रेषण के बीच में। नंबर फर्स्ट है गलत संदेश, कि हमारे पास कोई गलत इन्फॉर्मेशन है जिसको हम आगे भेज रहे हैं, तो ये भी हमारे अवरोध हो जाएगा एक हमारे संप्रेषण में। गलत शब्दों का चुनाव, यदि हमने गलत वर्ड्स का यूज़ कर लिया हमने संप्रेषण करने के लिए, तो ये भी हमारे लिए एक नेगेटिव नेगेटिव पॉइंट हो जाएगा हमारे लिए। नंबर थर्ड is सुनना और समझना, मतलब कि जैसे किसी ने सुना कुछ और किसी ने समझा उसको कुछ और, तो ये ये तो ये वाली चीज़ भी हमारे लिए नेगेटिव में ही जाएगी। नंबर फोर्थ इज़ भाव भंगिमा, यदि कोई मतलब कोई सैड बात बोल रहा है और वो हंस हंस के बोल रहा है तो वो चीज़ तो गलत हो जाएगी ना, मतलब संप्रेषण तो नेगेटिव गया कि इमोशंस की बात कर रहा था वो वहाँ पे सैड इमोशंस की और वहाँ पे वो हंस हंस के बता रहा है, तो मतलब कि हमें भाव भंगिमा का भी हमको ध्यान रखना चाहिए। नंबर फिफ्थ इज़ बोलने का ढंग, मतलब कि किस तरीके से बोल रहा है हमारा सेंडर, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है हमारे लिए।
नंबर सिक्स, भाषा का ज्ञान, मतलब हमारे सेंडर को अपनी भाषा का ज्ञान होना चाहिए कि वह कि वह क्या बोल रहा है। कभी कभी बोलना हो उसको हिंदी का और बोल रहा हो वो इंग्लिश का, तो वहाँ पे जो हिंदी सुनने वाले तो उन तो वो उनको तो वहाँ पे वो लैंग्वेज समझ में नहीं आएगी। तो इसलिए हमारे सेंडर को भाषा का ज्ञान अवश्य होना चाहिए। तो इस प्रकार हमने टोटल आज हमने इसमें बहुत सारे टॉपिक्स पढ़े हैं, पॉइंट्स पढ़े हैं इस वाले चैप्टर से रिलेटेड। तो हमारी इकाई नंबर फर्स्ट कंप्लीट हो जाती है। Thank you everyone.